चोहानों की शक्ती लगातार बढ़ढ़ी थी चोहान राजाओं ने राजस्थान पर संभाता पंजाब की दिशा से आक्रमन का साहस करने वाले बहुत सारे तुर्कों का हराया और मार डाला पंजाफ की तरफ चोहान सत्ता के प्रसार के कारण अब इस छेत्र में गजनवी शाशकों के साथ उनका टक्राव हुआ इस तरह दो महत्वा कांशी राजाओ, मुहम्मद गोरी और प्रत्विराज के बीच लड़ाई अपर यहां रियती यहां टक्राव तबरहिंद पर दोनों के दाओं के साथ आरंब हुआ 1199 इसवी में तराइन में हुई इस लड़ाई में गोरी की सेना पुरी तरह तबाह हो गई मुहम्मद गोरी की जान एक युवा खल्जी सवार ने बचाई प्रित्विराज अब तबरहिंद की और बढ़ा और बारा मा की घेरा बंदी करने के बाद उसे जीत लिया प्रित्विराज ने पंजाब से गोरीों को ख़ड़ने का प्रयास नहीं किया शायद उसे लगा हो की तराइन बार बार होने वाले तुर्क धावो जैसा एक और धावा है और गोरी का शाशक पंजाब राज्य पर राज्य करने का संतोष कर लेगा इससे मोहमद गोरी फिर से अपनी सेना को व्यवस्तित करने और अगरे साल तक भारत पर एक विशार आक्रमन करने का समाई मिल गया उसने प्रिथिराज को एक कथिश शान्ति प्रस्ताव भी ठुकरा दिया कि पंजाब के गोरी शाशक ने अंतरगत ही रहने दिया जाएगा तराइन की दूसरी लड़ाई 1192 इस्वी को भारती इतियाज में एक नया मोड लेकर आई इस टक्राओ के लिए मुहमत गोरी इनने सावधाने से तैयारिया की थी कहते है कि वह 120,000 सेनिकों के साथ आगे बढ़ा जिसने पूरी तरह फोलादी जीराबक्तर से लेश एक भारी गुर्षवार सेना भी थी और 10,000 गुर्षवार तीरंदाज थे सोचना सही नहीं होगा कि पृथिवराज की स्तिती से लापरवा था और तभी चेता जबकि अंतिन समय आ गया यह दिपी यह सही है कि पिछली विजय मुहिम का सिपा सलासकंद कहीं और युद्धरत था गोरी की ओर से खत्रे को पृथिराज ने जैसे ही भापा उसने उत्तर भारत के सभी राजाओं से सहायता की प्रात्ना किये कहते है कि अनेक राजाओं ने इसकी सहायता के लिए फोजे भेजी पर कन्योच का राजा जैचंदर किनारा कर गया कहानी है कि इसी कारण पृतिवराज द्वारा जैतन की बेटी संयोगीता का परण था जो उससे प्रेम करती थे इस पर अनेक इतिहासकारों ने स्विकारा नहीं है इस कहानी को बहुत बाद में एक रोमानी कथा के रूप में भी कवी चंदरवंदाई ने लिखाए और इनमें अनेक असंभाववे गटनाय है जिससा कि हमने देखा दोनों राज्यों के बीच पुराने सतुरता चल रही थी इसलिए जयचंद का किनारा कर जाना कोई आश्चारी की बात नहीं कहते है कि प्रतिराज ने तीन लाग की फोज उतारी जिसमें गुरसवारों की एक बड़ी संख्या और तीन सो हाती थे हो सकता है कि दोनों सेनाओं की संख्या आस्ति शयुकती हो भारती सेना की संख्या संभावता अधिकती पर तुर्क सेना का संगठन और नेततरु बहतर था यह लड़ाई घुरसवार सेनाओं की लड़ाई थी तुर्क सवार सेना के स्रेश्टतर और संगठन कोशल और उसकी तेजगती तथा उसके घुड सवार तीरंदा जो और भारी सवार सेना के आखिरकार मले निप्टारा कर दिया भारतिया सेनिक बड़ी संख्या में मारे गए फिर थिवराज बच निकला मगर सरस्वती के पास पकड़ा गया तुर्क सेनाओ ने हासी सरस्वती और समाना की गड़ियों पर कपजा कर लिया और फिर उन्होंने अजमेर पर हमला करके महां भी कपजा कर लिया प्रिथिवराज को कुछ समय तक अजमेर पशाशन करने की अनुमती दी गई क्योंकि उसके पास उस काल के सिक्के मोजूद है जिन पर एक वो तारिक दी गई और प्रिथिवराज देव अंकित है दुसरी और श्री मुहम्मद साम लिखा हुआ है शीग रही प्रिथिवराज को तथा कति सडियंतर के आरोप में मार डाला गया और उसकी जगह उसका बेटा गद्धी पर बेथा दिल्ली भी उसके तूमः शाशक को वापिस दे दी गई लेकिन जल्द ही इस नीती को पलट दिया गया दिल्ली के शाशक को हटा कर दिल्ली को गंगा की वादी में तुर्क के भावी अभियान का आधार बना दिया गया एक विद्रो के बाद मुस्लिम सेना ने अजमेर पर फिर से कबजा किया और एक तुर्क सिपा से लार्मान युक्त किया प्रतिराज का बेठा रथमबोर चला गया और महां उसे एक नए शक्तिसाली जोहान राज्जी की निए उडाली इस तरह दिल्ली के इलाका और पूर्वी राजस्थान तुर्क शाशन के अधीन हो गए